नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बिहार में मौसम के मिजाज की बात करें तो इस वक्त भीषण गर्मी से लोगों का बुरा हाल है, लेकिन इस बीच अब राहत भरी खबर सामने आई है। आपको बताएं कि अब बिहार भर के अलग अलग जिलों में भारी बारिश होने की संभावना मौसम विभाग की तरफ से जताई गई है। कहा यह गया है कि अठारह जुलाई के बाद बिहार भर में तेज बारिश होने की संभावना है। ऐसे में क्या कुछ कहना है मौसम विभाग का, इसकी पूरी जानकारी आपको विस्तार से देते हैं। बता दें कि बिहार में मानसून निष्क्रिय हो गया है। इस साल अभी तक बिहार में औसत से काफी कम बारिश हुई है। इसकी वजह लोग गर्मी से परेशान हैं। कहीं कम बारिश होने से किसान भी धान की खेती नहीं कर पा रहे। ऐसे में मौसम विभाग ने राहत भरी खबर जारी की है। मौसम विभाग ने बताया है कि प्रदेश में बहुत जल्द मानसून सक्रिय हो जाएगा, इसके बाद बारिश भी होगी। patna मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश में मानसून अठारह जुलाई के बाद ही सक्रिय हो जाएगा। फिलहाल इसके पहले भारी वर्षा की संभावना नहीं है। ऐसे में बीते एक सप्ताह से मानसून की ट्रफ रेखा लगभग एक ही स्थान से गुजरने के कारण बिहार, झारखंड और यूपी में बारिश नहीं हो रही है। अभी सत्रह जुलाई तक स्थिति ऐसी ही रहेगी। ऐसे में अठारह के बाद बंगाल की खाड़ी में बदलाव आने की उम्मीद जताई गई है। इसके बाद ही बारिश की संभावना भी दिख रही है। ऐसे में प्रदेश में मंगलवार को लोग धूप और उमस भरी गर्मी से परेशान रहे। दोपहर में उमस काफी ज्यादा बढ़ गई। राजधानी patna में मंगलवार को अधिकतम तापमान छत्तीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। patna समेत प्रदेश के बाकी जिलों में भी आज कुछ इसी तरह का मौसम रहेगा। वहीं दूसरी ओर देश के पांच राज्यों में भारी बारिश जारी है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और केरल में भारी बारिश हो रही है। लेकिन इस बीच अगर बात हम बिहार में मौसम के मिजाज की करें तो अठारह जुलाई के बाद मानसून पूरी तरह से सक्रिय हो जाएगा और इस वक्त कम बारिश के कारण किसान भी परेशान है। खेतों में धान की रोपनी भी नहीं हो रही, जिससे किसान को भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है। लेकिन इस बीच राहत भरी खबर जो है वो मौसम विभाग की तरफ से जारी की गई है, जिसमें अठारह जुलाई के बाद मानसून सक्रिय होगा और अच्छी बारिश भी होने की संभावना जताई गई है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।